नमस्कार दोस्तों, मैं किशन स्वागत करता हूं आपका अपने Technicalcpu यूट्यूब चैनल में। दोस्तों कैसे हो आप? तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप सेंट्रल बैंक में करंट खाता खोलना चाहते हैं और आपको जानना है कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगता है करंट खाता का, अगर इंडिविजुअली अगर हम खोल रहे हैं फर्म के नाम से, तो हमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स बैंक को देना पड़ेगा तब जाके वो हमारा अकाउंट खोलेंगे। पूरी बातें इस वीडियो में आपका क्लियर करने वाला हूँ कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट, कितना दिन का टाइम लगेगा करंट अकाउंट खोलने में। तो इस वीडियो में यही टॉपिक क्लियर करने वाला हूँ, सो प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा, ताकि इसके रिलेटेड जो भी वीडियो मैं डालूँ आपके पास उसका नोटिफिकेशन चला जाए और आप उसका लाभ उठा सकें। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि हर बैंक वाले अलग-अलग डॉक्यूमेंट्स ले सकते हैं, लेकिन इस वीडियो में सिर्फ मैं सेंट्रल बैंक का बताने वाला हूँ। अगर आप ये वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखते हो तो आपको सेंट्रल बैंक में कोई ऐसा समस्या नहीं होगा डॉक्यूमेंट को लेकर, क्योंकि जो भी डॉक्यूमेंट्स बैंक वाले लेंगे वो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। बाद में हो सके कोई पॉलिसी अगर अपडेट हो तो उस समय का तो मैं बात नहीं करूंगा, लेकिन इस समय जो भी मैं वीडियो बना रहा हूं इस समय यही डॉक्यूमेंट करंट खाता के लिए लग रहा है। सबसे पहले मैं आपको ज़्यादा वीडियो लॉन्ग नहीं करूंगा, शॉर्ट्स में बताने का कोशिश कर रहा हूं। सेंट्रल बैंक में करंट खाता खोलने के लिए नॉर्मल हमारे पास तीन से चार ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट दस्तावेज होना ज़रूरी है जो हमारे खातों को खोलने में मदद करेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट सबसे पहला हमारे पास जो सब में से एक आधार कार्ड होना एकदम ज़रूरी है। सबसे पहला document, most important document Aadhaar card, जो कि भारत सरकार द्वारा जारी एक, एक आइडेंटिटी कार्ड है, जो कि हर जगह नॉर्मल काम से लेकर कोई बड़ा काम से लेकर छोटा काम तक यह लगना ही लगना है। तो जाहिर सी बात है वो आपके पास एक आधार कार्ड होगा। तो सेंट्रल बैंक में जब आप जाते हैं खाता खोलने के लिए तो अब नॉर्मली आपको फॉर्म भरवाया जाता है। फॉर्म भरवाने के बाद इसमें कई जगह सिग्नेचर कराना पड़ता है और सिग्नेचर वगैरह करने के बाद आपको डॉक्यूमेंट में तीन से चार डॉक्यूमेंट देने होते हैं। सबसे पहले आपका जो अपना आधार कार्ड और दूसरा आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए। बहुत लोग कहते हैं कि सर पैन कार्ड फर्म के नाम से दें या नॉर्मली अपना पैन दें, तो मैं इसमें आपको बताना चाहूँगा कि दोस्तों आपको पैन किसी का भी लगा सकते हैं। अगर आप फर्म का पैन कार्ड बनवा चुके हैं तो आप फर्म का पैन कार्ड दे सकते हैं। अगर नॉर्मली आपका इंडिविजुअली आपके पास पैन है, आपके नाम से पैन कार्ड है, तो वह भी आप अपने ब्रांच को दे सकते हो, बैंक को दे सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। ठीक है, दो आईडी कार्ड हो गया। तीसरा नंबर पे दोस्तों देखिए, जिस भी फर्म का आप करंट खाता खुलवाना चाहते हैं, जिस भी फर्म के नाम से, उसका एक रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। ठीक है, अब रजिस्ट्रेशन की अगर हम बात करें तो आप सोचेंगे भाई रजिस्ट्रेशन कहाँ से कराएं, कुछ लंबा प्रोसेस हो जाएगा। तो बिल्कुल उसमें बहुत छोटा सा मैं आपको बताने वाला हूँ। भारत सरकार द्वारा नॉर्मल एक छोटी सी स्कीम चलाई जाती है जो कि रजिस्ट्रेशन माइक्रो और छोटे लघु उद्योग के लिए वह रजिस्ट्रेशन दिया जाता है, जिससे आपका वो खाता खुल जाएगा अगर वो रजिस्ट्रेशन आप करा लेते हैं तो। इसका नाम भी मैं बता देता हूँ, एम एस एम ई। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यही इसका वेबसाइट है और उसका लोगो भी आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा। एम एस एम ई एक छोटे मोटे व्यापारियों को एक लाइसेंस प्रदान करती है, जो कि आप अगर आप व्यापार करना चाहते हैं और या अगर आप यह लाइसेंस लेकर अपना व्यापार को स्टार्ट करते हैं तो आपको व्यापार करने में, कोई भी बिजनेस करने में कोई दिक्कत नहीं होता है। लीगली तौर पे यह भारत सरकार के द्वारा दी गई तुरंत सर्टिफिकेट होती है, जिसमें आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, आपका नाम, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, सारा कुछ इसमें डिटेल दिया होता है। इसमें तुरंत सर्टिफिकेट भी मिल जाता है। तो वह एक सर्टिफिकेट आपको लगाना पड़ेगा जिसमें आपको अपना जब आप कंपनी स्टार्ट किए थे तब का डेट वगैरह वगैरह सारा का सारा उस पर रहता है। तो जब भी आप ऑनलाइन फॉर्म भरें तो वो सारा चीज़ देख के आपको भरना है, क्योंकि उसी समय बैंक में आपको वो फॉर्म में जो ऑफलाइन फॉर्म आप बैंक में भरेंगे वही सर्टिफिकेट वाला ही डिटेल वहाँ पे भरना होता है। तो ये बातें आपको वहाँ पे ध्यान देनी है। और देखिए, ये एमएसएमई का लाइसेंस लेना कोई बड़ी बात नहीं है, 10-20 मिनट में आपका लाइसेंस बन के रेडी हो जाता है। और ये चीज़ अगर पैन कार्ड भी आपके पास है तो आप पैन कार्ड भी लगा सकते हैं। बात आती है, बहुत लोग कहेंगे सर जीएसटी लगेगा, तो जीएसटी मैंडेटरी नहीं है। अगर आप जीएसटी खाता खोलना चाहते हैं तो आपको एमएसएमई लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास जीएसटी है तो आप नॉर्मली जीएसटी पे ले सकते हैं, आपको कोई लाइसेंस दूसरे लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास जीएसटी, आधार और ठीक है, और पेन, अपना पेन लगा दीजिए, काम खत्म। या अगर फर्म का पेन है तो उसमें फर्म, फर्म का भी पेन लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, कोई रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं है, क्योंकि जीएसटी से बड़ा कोई आइडेंटिटी प्रूफ, कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है। तो अगर जीएसटी नहीं है तो नॉर्मली आप जीएसटी लेने के चक्कर में भी अगर न पड़े, अगर आपका छोटा मोटा कोई स्टार्टअप कर रहे हैं तो आप एमएसएमई पे रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। बाद में अगर आप उसको सरेंडर करना चाहें तो आप कर सकते हैं। अगर सरेंडर ना भी करें तब भी आपका एमएसएमई से कोई दिक्कत नहीं है। तो करंट खाता खोलने के लिए तीन से चार ऐसे दस्तावेज हैं जो कि आपके पास मैंडेटरी है, रखना ही रखना है, चाहे कुछ भी हो जाए, बिना इसके आपका अकाउंट खुलने वाला नहीं है। अगर खुल भी जाएगा तो बाद में आपका सर्वे वगैरह करके अकाउंट में कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। तो हमने क्या किया बताया, Aadhaar card, PAN card, photo और साथ ही साथ आपको एमएसएमई का रजिस्ट्रेशन लगाना जरूरी है। अगर आपके पास एमएसएमई नहीं है, कोई और है, तो आप अपने बैंक में विजिट करके इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में यही टॉपिक क्लियर करने वाला था। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।